हेलो फ्रेंड्स, Examdwar चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हाजिर हूं एक बहुत ही महत्वपूर्ण और ज़रूरी सूचना लेकर आप सबके लिए। स्टेट परीक्षा, स्टेट बिहार में अभी STET यानी बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा का एग्ज़ाम हुआ था, जिसमें 9 से 21 सितंबर के बीच ये एग्ज़ाम लिया गया था और 9 से 21 सितंबर, 21 सितंबर को एग्ज़ाम खत्म हुआ है बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा का। और आज है 25 सितंबर और 25 सितंबर को बिहार में चुनाव की घोषणा कर दी गई है। चुनाव की घोषणा किसके द्वारा की गई है? तो ये किया गया है मुख्य चुनाव आयुक्त। और ये मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है ये आपको कमेंट करके हमें कमेंट बॉक्स में बताना है, नहीं तो इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बता दूंगा। तब तक आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, जब तक मैं लास्ट तक पहुंचूंगा आपको ये कमेंट करके बताना है अगर आपको पता है, नहीं तो मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। इस वीडियो से भी हम 5 से 10 क्वेश्चन GK के आपको बता दूंगा इसमें, क्योंकि वैसे है तो ये बिहार चुनाव से रिलेटेड, लेकिन चुनाव में भी बहुत सारे प्रश्न आएंगे जो नागरिक शास्त्र के होंगे, आपने पढ़े होंगे या पॉलिटिकल साइंस के होंगे, तो उससे मैं बताता चलूँगा जो भी इसमें आएगा। वैसे जानकारी के लिए मैं बता रहा हूँ इस कि बिहार में चुनाव की घोषणा कर दी गई है, आपका एग्जाम खत्म हो चुका है। स्टेट एग्जाम बिहार शिक्षक शिक्षक पात्रता परीक्षा का एग्जाम 9 से 21 सितंबर तक चला और 21 को ये खत्म हो गया। अब Result, Result का इंतजार था सभी को, लेकिन इससे पहले ही चुनाव की घोषणा आज यानी 25 सितंबर को चुनाव की घोषणा कर दी गई है। पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको दूंगा कि अब चुनाव की घोषणा हो गई है तो अब Result का क्या होगा, Result फंसेगा, दिया जाएगा या क्या होगा। तो चलिए देखते हैं आगे। पहले हम देख लेते हैं चुनाव के बारे में और इससे महत्वपूर्ण कुछ 5 से 10 क्वेश्चन होंगे, मैं आपको वो जल्दी जल्दी बता देता हूँ। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले ये हमारे कौन है, तो ये मुख्य चुनाव आयुक्त है। इनका नाम आपको कमेंट करके बताना है। पहले चरण का चुनाव 28 अक्टूबर को होगा। बिहार में कब से, तो घोषणा मैंने बोला है कि बिहार में घोषणा कर दी गई चुनाव की, तो ये 28 अक्टूबर को चुनाव शुरू हो जाएंगे, 28 अक्टूबर। चलिए आगे देखते हैं बिहार सभा चुनाव की तारीखों का ऐलान और कब से है, तो पहले चरण यानी 28 अक्टूबर का चुनाव, पहले चरण का चुनाव शुरू हो गया है 28 अक्टूबर से। पहले फेज में 16 जिलों की 71 सीटों पर चुनाव होंगे, 16 जिला में चुनाव, चुनाव होगा। आपका जिला कौन सा है ये आप हमें कमेंट करके बताएंगे ताकि आपको अपने ज़िला का पता चल सके, हमें भी आपके ज़िला का पता सके आप कहाँ से हैं। तो आप आपके ज़िले में कब चुनाव है ये आप देख, आप अपने ज़िले के हिसाब से देख लीजिएगा। फिलहाल 16 जिलों में बस कुछ ही, कुछ ही शाम तक कहें या कल तक शाम तक ही आपको मिल जाएगा आपके ज़िले में कब चुनाव है, ये ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। तो 16 जिलों में पहले फेज में 16 जिलों की 71 सीटों पर चुनाव है। आगे देखते हैं आगे क्या है। 3 नवंबर को दूसरे चरण का चुनाव शुरू होगा। कब? पहला है 28 अक्टूबर से शुरू होगा, पहले, पहले फेज में 28 अक्टूबर को, दूसरे फेज में 3 नवंबर को चुनाव होगा। और दूसरे फेज में तीन नवंबर को चुनाव है का सत्रह जिलों की चौरानवे सीट पर। तीन नवंबर सत्रह जिला होंगे उसमें और चौरानवे सीट होगा। चलिए आगे चलते हैं। अगला है हमारा तीसरा फेज। तीसरे चरण में पंद्रह जिला होगा और उसमें अठहत्तर सीट पर चुनाव होगा। पंद्रह जिला और अठहत्तर सीट, सेवेंटी एट सीट पर चुनाव होगा। आपको मैं बता दूं कि बिहार में कुल कितने विधानसभा सीट है, ये भी आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो बिहार में कुल विधानसभा सीट कितनी है? तो दो सौ तैंतालीस। ये जो विधायक आपके चुन कर आते हैं, आपके द्वारा इलेक्शन में जो वोट देकर आप उससे चुनते हैं विधायक को, वो कितने होते हैं? दो सौ तैंतालीस टोटल बिहार में विधानसभा यानी विधानसभा सीट है, यानी दो सौ तैंतालीस विधायक आपके चुन कर आते हैं पूरे बिहार से। विधान परिषद, बिहार में दो परिषद है, एक विधानसभा और दूसरा विधान परिषद। मैंने आपको बोला था कि इसमें मैं आपको कुछ ज़रूरी बातें बता दूंगा जो कि आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया था, तो चूंकि मैं वीडियो ऐसे ही बना रहा हूँ, आपकी जानकारी के लिए बना रहा हूँ, इसलिए मैं कुछ प्रश्न भी करा देता हूँ ताकि आपको ये आसानी से याद हो जाए बिहार के बारे में। तो चलिए, तो कितना दो सौ तैंतालीस सीट है। बिहार में दो विधानसभा है, एक बिहार में दो सभा है, एक बिहार विधानसभा और दूसरा विधान परिषद। विधानसभा में आपके द्वारा चुने गए विधायक आते हैं और विधान परिषद में विधानसभा के सदस्य द्वारा चुने गए इसमें वो सदस्य आते हैं। तो बिहार, बिहार विधानसभा में कितने सीट है? तो बिहार विधानसभा में दो सौ तैंतालीस सीट है। और अभी जो इलेक्शन होगा अट्ठाईस अक्टूबर को, जो इलेक्शन होगा अट्ठाईस अक्टूबर से जो शुरू हो रहा है, उसमें जो वो दो सौ तैंतालीस सीटों के लिए चुनाव होंगे। साथ ही बिहार विधान परिषद में कितने सीट है? तो ये पचहत्तर सीट है। बाकी अब इसी के साथ लोकसभा में कितने सीट है? तो बिहार के लोकसभा में चालीस सीटें हैं और राज्यसभा में सोलह सीटें हैं। जो दिल्ली, दिल्ली में हमारा संसद है, तो संसद में हमारे लोकसभा में कितने सांसद जाते हैं? तो ये चाल, चालीस जाते हैं। और राज्यसभा में, राज्यसभा में हमारे सोलह सांसद चुनकर जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। ये तो कुछ जरूरी बातें थी। अब क्या है, चुनाव में छः लाख फेस शील्ड का इस्तेमाल किया जाएगा। पूरे बिहार विधानसभा चुनाव में छः लाख फेस शील्ड जो अभी कोरोना महामारी से बचने के लिए लगाया जाता है, वो छः लाख फेस शील्ड का उपयोग किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, क्या पूरी तैयारी कर रखी है चुनाव, चुनाव आयोग ने। बिहार में सुबह सात बजे से शाम छः बजे तक वोटिंग होगी। सुबह सात से शाम छः बजे तक। आपका जिला कौन सा है ये हमें कमेंट करके बताइएगा। चुनाव प्रचार में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा, ऐसा चुनाव आयोग ने ऐलान किया है। लेकिन इसकी हम तभी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अभी जो हमारा स्टेट का एग्ज़ाम हुआ था उसमें पूरी तरह से धज्जी उड़ाई गई सोशल डिस्टेंसिंग की। आपने कई सारे चैनल पे देखा होगा, आपने कई जगह देखा होगा, आप, आप, आपने एग्ज़ाम दिया होगा, जिस भी सेंटर पर गए होंगे उस पर कोई सोशल डिस्टेंसिंग की पालन नहीं किया गया था। लेकिन चुनाव आयोग ने ये जारी किया है कि चुनाव प्रचार में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं।
सुबह सात से शाम छः बजे तक वोटिंग होगी। नामांकन में दो से ज़्यादा गाड़ियाँ नहीं रहेंगी। ये कौन कहा है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा है। चलिए आगे देखते हैं और ये कौन है आप हमें कमेंट करके बताएंगे। आखिरी घंटे में कोरोना मरीज भी डाल सकेंगे वोट। जो आखिरी घंटा होगा, जैसे छः सुबह छः से शाम सात बजे है तो शाम पाँच से छः बजे के बीच कोरोना मरीज जो होंगे वो भी अपना वोट डाल सकेंगे, ऐसा चुनाव आयुक्त ने कहा है। फैसला दिया है चुनाव आयुक्त ने, निर्देश दिया है। चलिए, ये चुनाव आयुक्त ने कहा कि ये कोरोना के दौर में पहला चुनाव होगा जो बिहार में कराया जाएगा। कोरोना में पहला चुनाव जो बिहार में होने जा रहा है। आगे देखते हैं, वोटिंग का समय एक घंटा बढ़ा दिया गया है, ऐसा चुनाव आयोग ने कहा है। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है, नए सुरक्षा मानकों के तहत चुनाव कराए जाएंगे, ये ईसी ने कहा है। बिहार की सभी 243 सीटों, मैंने आपको पहले ही बताया बिहार विधानसभा में कितने सीटें हैं, तो 243 सीटें हैं और इन सभी पर चुनाव कराया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, कोरोना काल में सबसे बड़ा चुनाव होने जा रहा है, कौन सा? बिहार का। हो सकता है आने वाले एग्जाम में पूछ दे कि कोरोना महामारी के बीच किस राज्य में सबसे पहले चुनाव कराया गया था, तो आपको ये एक नंबर का प्रश्न प्रश्न बनता है, एक नंबर ये दे के जाएगा। कौन? बिहार। बिहार ऐसा राज्य होगा जहां कोरोना महामारी के बीच एग्जाम कराया जा सॉरी कोरोना महामारी के बीच चुनाव कराया जा रहा है। चलिए आगे देखते हैं। अब ये था मेन पॉइंट, ये है 10 नवंबर को आएंगे नतीजे। 10 नवंबर को इसका Result आएगा, 10 नवंबर को चुनाव का Result आएगा, आपके एग्जाम का नहीं चुनाव का Result आएगा। 7 नवंबर को तीसरे चरण का एग्जाम होगा और 10 नवंबर को चुनाव का नतीजा आएगा। अब हम चलते हैं मेन पॉइंट पे। हमारा मेन पॉइंट क्या था तो उस पर हम चलते हैं, वो था हमारा STET RESULT। तो क्या STET RESULT इस चुनाव के चक्कर में फंस जाएगा या हमारा Result दिया जाएगा? तो मैं आपको बता दूं कि बिहार में जब चुनाव का घोषणा कर दिया गया है तो चुनाव की घोषणा के साथ ही आचार संहिता लागू हो जाता है। क्या? आचार संहिता लागू हो जाता है। जैसे ही चुनाव आयुक्त ने आज घोषणा किया कि बिहार में चुनाव 28 अक्टूबर से है, तो आज से ही ये आचार संहिता लागू हो गई। अब अभी जो नई अभी जो सरकार है वो अब कोई भी नया फैसला नहीं ले सकती है। हाँ, पिछले फैसले पर वो काम कर सकती है, लेकिन नया फैसला नहीं लिया, लिया जा सकता है। तो STET का जो एग्ज़ाम हुआ है वो पहले का मामला है, तो उस पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अभी आपका एग्ज़ाम हो गया है 9 से 21 सितंबर के बीच, तो अब अब आंसर की आने वाला है तो आंसर की भी दे दिया जाएगा। साथ ही Result की बात है तो Result आंसर की आने के बाद Result भी दिया जा सकता है, ऐसा हम कह सकते हैं। इसलिए क्योंकि ये पुराना मामला है और आचार संहिता उन मामलों पर लागू होती है जो अभी नया शुरू होने वाला है। जैसे अभी नीतीश कुमार मुख्यमंत्री है बिहार के, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री है बिहार के, तो वो अब आज के बाद कोई नया फैसला नहीं ले सकते, कोई नई कोई नई नीति लागू नहीं कर सकते, कोई नया स्कीम नहीं चला सकते। लेकिन जो पुराना मामला है, पुराना स्कीम है, पुराना जो घोषणा किया गया है, उस पर वो काम कर सकते हैं। तो वो ऐसा हो सकता है कि Result आपका दे दिया जाएगा, एक आंसर की भी आ जाएगा। आंसर की भी जल्द तीस, मुझे पता चला था कि तीस सितंबर को आंसर की जारी करने की बात कही जा रही थी। हो सकता है आपको तीस नवंबर को ही जारी कर दिया जाए या तीस नवंबर के आसपास आपका आंसर की जारी कर दिया जाए। उसके बाद तीस नवंबर, तीस सितंबर, तीस सितंबर को, नवंबर नहीं, तीस सितंबर को, तीस सितंबर को आपका आज पच्चीस सितंबर है, तीस सितंबर, तीस सितंबर को आपका आंसर की जारी करने की बात कही जा रही थी। किसी ने हमें, सूत्रों ने हमें बताया, हमें पता चला है तीस सितंबर को आंसर की जारी करने के बात कही है, तो हो सकता है तीस सितंबर को जारी कर दिया जाए। हालांकि ये पुराना मामला है तो इससे इलेक्शन को फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन फिर भी देखते हैं क्या होता है। बाकी तो अब इलेक्शन का घोषणा कर दिया गया अट्ठाईस अक्टूबर से, अट्ठाईस अक्टूबर से, और दस नवंबर को Result आएगा, फिर उसके बाद नई सरकार बनेगी। तब तक फिलहाल तो Result अभी आना चाहिए, लेकिन देखते हैं क्या होता है। तो इसी के साथ आज का हमारा ये सेशन समाप्त होता है। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।